हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं सब? I hope अच्छे होंगे। ये मम्मी आ रही है पूजा करके। चलिए व्लॉग की स्टार्टिंग करते हैं अपनी बालकनी से, खूबसूरत बालकनी से। और यहाँ से जो व्यू है ना वो बहुत खूबसूरत है। बालकनी से ज़्यादा व्यू बहुत खूबसूरत है। तो मैं अपने व्लॉग में एक बार तो ज़रूर बालकनी से व्यू ज़रूर दिखाती हूँ। और बस देखिए सुबह सुबह का जो टाइम है वो हो गया। मैं नहा धो करके आ गई हूँ। किचन में ही आना होता है, झाड़ू पोछा साफ सफाई घर की हो गई है। बर्तन बस मैंने भी थोड़े सेट किए थे तो नीचे पानी फैल गया था तो वाइपर करके साफ कर दिया है। और फटाफट से चलिए मिल्क रखते हैं बॉईल करने के लिए। सुबह हस्बैंड लेकर के आ ही गए थे। और बस अभी तो घर में सब लोग हैं, भाई भी आ गया था और अंजलि मम्मी सब लोग हैं, तो घर का माहौल जो है वो एकदम अलग ही है। वरना तो मैं ही रहती हूँ, अपने काम किए, व्लॉग्स एडिट किए, घर के काम काज करते करते सारा दिन चला जाता है, पता ही नहीं चलता। लेकिन अभी तो काम करने का टाइम ही नहीं मिलता है, सब चीज़ सब बातें करते रहते हैं अपना, तो उसी बात करने में ही टाइम जो है वो कब बीत जाता है पता ही नहीं चलता। और मम्मी अभी कर रही हैं पूजा, मैं किचन में थी, चाय वाय बनाना है मेरे को, लेकिन उससे पहले ये सोफ़ा सही कर दे रही हूँ। सोफ़ा बड़ा बेकार लग रहा है, पूरा कवर टेढ़ा मेढ़ा हो रखा है यहाँ पर। तो अभी तो मेरे को चाय पीनी है यहीं पे बैठ के। और भाई रेडी हो रहा है, उसको जाना है कॉलेज अपने किसी काम से, कुछ वहाँ से कुछ डॉक्यूमेंट लेके आना है उसको, बड़ा पेंडिंग चल रहा है। हर बार आता है ना तो सोचता है इस बार ले आऊँगा, इस बार ले आऊँगा, लेकिन नहीं जा पा रहा था। तो आज वो अकेले निकल के गया और जाएगा अभी थोड़ी देर में, मतलब अभी गया नहीं है। तो इसीलिए मैं चाय बना रही हूँ ताकि भाई भी पी ले, उसके बाद चाय पी करके वो निकल जाएगा। हर बार वैसे तो मैं नवरात्रि में पूजा अच्छे से करती हूँ, लेकिन इस बार मम्मी है तो मम्मी कर ले रही हैं अच्छे से पूजा, बाकी मैं आरती दिया जला देती हूँ। ऐसा नहीं पूजा नहीं करती, लेकिन जो पूजा होती है ना विधि विधान से, वो इस बार मम्मी कर रही हैं नवरात्र में यहाँ पर भी। और यहाँ पर देखिए हंसी मजाक चल रहा था, भाई बैठा हुआ, अंजलि, मैं, हम लोग चाय पी रहे हैं सब लोग यहाँ बैठ करके। हस्बैंड जा रहे हैं, उनका तो अलग नाश्ता रहता है सुबह का, मेरा अलग, हम लोग का अलग, उनका अलग। तो वो जा रहे थे बिरयानी खाने के लिए। और यहाँ पर भाई जो है वो अपने कपड़ों में प्रेस कर रहा है। उसके बाद ये थोड़ी देर की वीडियो है, तो ये खाकर बिरयानी आ चुके हैं। और एक प्लेट ना मैंने मंगवाई थी तो ये ले करके भी आ गए हैं, क्योंकि आयना को बहुत ज़्यादा पसंद है बिरयानी और मेरे को भी ठीक लगती है, थोड़ी बहुत मैं खा लेती हूँ, स्पाइसी ज़्यादा होती है ना तो उतनी नहीं खा पाते हैं। और बस भाई देखिए रेडी हो रहा है, तो भाई को ये छोड़ के आएंगे अभी चौराहे तक, वहाँ से ये ऑटो से चला जाएगा कॉलेज। ऐसे ही है बारह पंद्रह किलोमीटर, जीएलए यूनिवर्सिटी है, तो हमारे घर से इतना डिस्टेंस जो है वो पड़ता है। वृंदावन में है और हम लोग तो मथुरा में रहते हैं।
और यहाँ पर देखिए अभी आपको बिरयानी भी दिखा दे रही हूँ कैसी है। वैसे टेस्टी तो बहुत होती है हाँ स्पाइसी होती है, लेकिन अच्छी लगती है, खा लेते हैं। एक्चुअली पहले हम लोग सब लोग सोच रहे थे कि हम सब भी चलो चलते हैं। पिछली बार एक बार हम गए भी थे भाई को लेकर के, लेकिन उस समय शायद महाशिवरात्रि वाले दिन चले गए थे तो कॉलेज बंद था, इसलिए इसको मिल नहीं पाई थी। लेकिन इस बार ये अकेले जा रहा कह रहा तुम लोग के वेट में बैठेंगे ना तो शाम करवा दोगी, सब तैयार होते होते और ना मेरा काम होगा ना कुछ, अकेले जाऊँगा तो जल्दी से करके आ भी जाऊँगा। तो ये तो छोड़ आए भाई को और यहाँ पर देखिए आयना को मैंने बिरयानी दे दी है और यशी को नेल्स कट करवाने थे अपने, बहुत ज़्यादा बड़े हो गए, इधर मैंने काफ़ी दिनों से ध्यान भी नहीं दिया है। एक्चुअली जब स्कूल रहता है तब तो इनको टीचर की तरफ़ से प्रेशर रहता है, खुद ही बोल बोल के कट करवा लेती हैं। लेकिन जब से स्कूल बंद हुए हैं तब से मैंने भी ध्यान नहीं दिया तो बहुत बड़े नेल्स हो गए थे तो मैंने कट कर दिए हैं। और उसके बाद अब मैं पहले ना हम लोग सोच रहे थे, वही मैंने आपको बताया कि हम लोग भी सोच रहे थे कि भाई के साथ चलेंगे वहाँ पर और वहीं पे कुछ खा पी करके आ जाएँगे, लेकिन फिर बाद में प्लान ही चेंज हो गया। तो यहाँ पर मैं पालक वाली दाल फटाफट से बना रही हूँ और मेरी तबीयत भी आजकल सही नहीं लग रही है, पता नहीं कब मेरे को आराम मिलेगा, पता नहीं है। अब doctor को दिखा नहीं रहे, मेन बात है ना, मुझे प्रॉब्लम तो है लेकिन मेरे को दवा खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। और बस इसी डर से कि मेरे को दवा खानी पड़ेगी, इसी डर से मैं जा नहीं रही हूँ, वरना मेरी पाँच छः दिनों से तबीयत बिल्कुल भी सही नहीं लगती। सारा दिन वीकनेस, फीवर यही सब लगता रहता है। तो देखिए खाना तो बस वही दाल, पालक वाली और चावल यही बनाए थे, तो यही सबने खाया। और उसके बाद फिर शाम होते होते ना मेरी बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई थी, तो मैंने व्लॉग ही नहीं शूट किया है। ये दूसरे दिन का वीडियो है शाम का। तो यहाँ पर मैं चाय और मैगी जो है वो सबके लिए बना रही हूँ। और अदरक रखी हुई थी पालक वाली पन्नी में, तो गंदी सी हो गई थी, तो मैंने ना उसका धो करके भी रखा हुआ था बगल में, तो उसको जब सूख जाएगी तब फिर फ्रिज में रख दूँगी। और यहाँ पे कुछ कार्डबोर्ड वगैरह, टॉयज़ वगैरह मैंने ने फैला रखे, तो वही साफ़ सफ़ाई कर रही थी। कपड़े भी बहुत ज़्यादा इकट्ठे हो गए हैं, अब इन्हें भी फोल्ड करके रखना है, तो मैं लेकर के आ गई हूँ। रूम में आप लोग देख सकते हो पूरी चेयर जो है वो कपड़ों से फुल है, तो इनको फोल्ड करने में भी बड़ा टाइम लगने वाला है। आना कह रही थी मम्मा मैं करवा दूँ क्या, मैंने कहा नहीं रहने दो, तुम जाओ मैं कर लूँगी। तो वो तो चली गई है, मैं करती रहूँगी, टाइम लगने वाला है काफ़ी क्योंकि बहुत ज़्यादा कपड़े हैं। और काफ़ी बार ये लोग पूछ चुकी मम्मा मैगी कब बनेगी कब बनेगी। अब मैगी पकने में थोड़ा तो टाइम लगता ही है, तो उसी बीच में जब तक मैगी बन रही थी तब तक मैं कपड़े भी फोल्ड करके आ गई हूँ। तो इसी तरह सब काम अपने टाइम से कर लेती हूँ ताकि एक ही टाइम पे जितने काम हो वो मैनेज कर लूँ, ताकि ज़्यादा देर ना हो और दिन भर मुझे ये वो ऐसे करना ना पड़े। तो देखिए मैगी ऑलमोस्ट बनी गई है और आज आयना का मन था ये वाली कटोरी में खाने का, तो उसके बाद फिर मैंने ना आयना और यशी दोनों के लिए ये वाली बोल्स जो है वो निकाल ली हैं, इसी में वो खाएंगी मैगी। और चाय जो है वो पहले ही बन गई थी, मैंने गैस ऑफ़ कर दिया था तो अब तो ठंडी हो गई तो दोबारा से गर्म करने के लिए रख दी है। चाय मैगी का वैसे कॉम्बिनेशन तो अच्छा नहीं है, लेकिन बनता हमारे यहाँ शाम को ज़्यादातर यही है, चाय, मैगी या फिर पापड़। अच्छा हाँ कोई कमेंट कर रहा था चाय और पापड़ का कॉम्बिनेशन हमें अच्छा नहीं लगा तो एक बार ट्राई करिएगा। हम लोग तो बहुत पहले से बचपन से ये कॉम्बिनेशन ट्राई करते हुए आ रहे हैं, चाय पापड़ का बहुत टेस्टी लगता है, बहुत मज़े आते हैं खाने में। आप लोग भी ट्राई करना। तो चलिए आप लोग भी हमारे साथ आ जाओ मैगी खाने के लिए। यहाँ पर मैंने आयना यशी को तो बुला लिया मैगी खाने के लिए, दोनों रूम में खेल रही थी। तो बस देखिए कितनी खुश है मैगी देख कर के दोनों लोग। और पहले आयना को तो पसंद थी मैगी, लेकिन यशी को नहीं पसंद थी, लेकिन अब दोनों ही खाने लग गए हैं। तो बस हम लोग अभी मैगी एंजॉय करेंगे, अंजलि, मैं, आयना, यशी सब लोग। और आज के इस ब्लॉग को भी यहीं पे एंड करूँगी। ब्लॉग कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं न्यू ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और ऐसे ही सपोर्ट करते रहो।